एक बार फिर मैं आपके लिए लाई हूँ एक tasty delicious crispy bread snack recipe. ये रेसिपी देखने में जितनी टेस्टी लग रही है ना, बनाने में उतनी आसान है। बहुत ही कम मेन Ingredients के साथ जो घर पे सबके अवेलेबल होते हैं, इस रेसिपी को तैयार कर सकते हैं। इसको बना के एक बार आप किसी को खिलाएंगे ना तो वो तारीफ़ करते करते नहीं थकेगा आपकी। तो चलिए बनाते हैं 5 minute crispy bread snack recipe. आलू का मसाला रेडी कर लेते हैं। उसके लिए एक पैन लेंगे और फ्लेम को रखेंगे मीडियम। उसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून oil. इसमें ऐड करनी है चुटकी भर हींग। साथ ही ऐड कर देंगे 1 टीस्पून Saunf. Saunf इस रेसिपी में खुशबू और टेस्ट दोनों का काम करती है। 1 टीस्पून ही ज़ीरा। अच्छे से सौटे कर लेंगे सारे Ingredients को। फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है। अब इसमें मैं ऐड कर दूंगी 1 टीस्पून के करीब कद्दूकस किया हुआ अदरक। साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी 2 पीस बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अच्छे से सौटे कर लेंगे। फ्लेम लो टू मीडियम ही रखनी है। अब इस रेसिपी का मेन इंग्रेडिएंट आलू, वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। बॉइल्ड आलू लेना है और उसे अच्छे से मैश कर लेना है। 3 पीस के करीब मैंने यहाँ पे आलू लिए हैं जो कि medium size है। डिलीशियस रेसिपी है, इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और एक बार आप बनाएंगे तो बार-बार बनाने का मन करेगा और खाने वाले का मन भी बार-बार करेगा। सारे मसाले ऐड कर लेते हैं इसमें। इसमें सबसे पहले डालेंगे 1 टीस्पून नमक। नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा टीस्पून के करीब Garam masala, 1 tsp Amchur, आधा टीस्पून Red chili powder, तीन चौथाई टीस्पून साबुत धनिया जिसे रोस्ट करके मैंने कूट लिया है। सारे Ingredients को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक ज़बरदस्त फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ 5 से 6 कड़ी पत्ता लीव्स, जिसे मैंने हाथ से ही तोड़ के इसमें ऐड किया है। जो हमारी ब्रेड स्नैक की जो स्टफिंग है वो रेडी हो चुकी है। अब हम तैयार कर लेते हैं स्लरी। ये मैदे का घोल है जो कि मैं आगे बताऊंगी इस रेसिपी में किस वजह से काम आएगा। एक बाउल में 2 टीस्पून के करीब मैदा डालना है, यानी कि Refined flour, और उसे इस तरीके से घोलना है ताकि कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए जैसे इस वीडियो में मैं आपको दिखा रही हूँ, फ्लोई। अब इस रेसिपी का दूसरा मेन इंग्रेडिएंट ब्रेड। 5 से 6 पीस ब्रेड के स्लाइसेस लेंगे और उनकी साइड्स को कट कर देंगे। ये जो साइड्स हैं इसे फेंकिएगा मत, या आप किसी भी और चीज़ में यूज़ कर सकते हैं, यानी कि ब्रेड रोल बनाने में या फिर आटा गूंदने में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जो हमने ब्रेड काट के रखी है एक एक करके उस पर जो रोलिंग पिन है यानी कि जो हमारा बेलन है इस तरीके से रोल करेंगे ताकि जो ब्रेड है बहुत ही थिन हो जाए, बिल्कुल पेपर टाइप, और टूटे भी ना। ध्यान रखिएगा टूटनी नहीं चाहिए, नहीं तो ये जो हमारा स्नैक है वो नहीं बन पाएगा। अब ये रेडी है। इस पे जो हमने घोल मैदा जो मैं आपको बोल रही थी बाद में बताऊंगी, वो इस पे साइड्स पे लगा देंगे हल्का हल्का।
और इसको फोल्ड करेंगे बिल्कुल कोन की शेप में और फिर इसके ऊपर साइड में भी हम मैदे का घोल लगाएंगे और फिर इसको चिपका देंगे। बिल्कुल कहीं से भी ये खुला नहीं रहना चाहिए, तो इसे नीचे से भी हम बंद कर देंगे। इसमें फिल करेंगे आलू का मिक्सचर जो हमने रेडी किया था। इस तरीके से फिल कीजिएगा ताकि ज़्यादा भी ना हो। जो हमारा बेस है वो बहुत पतला है, अगर ज़्यादा फिल कर देंगे मिक्सचर तो टूटने का डर है। ऊपर साइड में भी हम मैदे का घोल लगाएंगे और इसे बंद कर देंगे। है ना बहुत आसान सी रेसिपी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी मानिए आप बिल्कुल भी पछताएंगे नहीं इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद, क्योंकि इतनी टेस्टी बनेगी ना आप खाते रह जाएंगे। सारी साइड्स को अच्छे से चिपका देंगे ताकि जो भी मसाला है, हमारा मिक्सचर है, वो बाहर ना आ पाए। ऐसे ही बाकी सारे ब्रेड्स भी रेडी कर लेंगे। मैदे का घोल लगाएंगे दोनों साइड्स में, फिर आलू फिल करेंगे, उसके बाद मैदे का घोल लगा के इसे बंद कर देंगे। सारे ब्रेड स्नैक्स रेडी हैं। अब इसे तलना बाकी है, तो एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे oil. हाई फ्लेम पर इसे मीडियम हॉट गरम कर लेंगे। इसे चेक करने के लिए कि ये गरम हुआ है या नहीं, हल्का सा ब्रेड का टुकड़ा डाल के चेक कर सकते हैं आप। अब एक एक करके इसमें ये ब्रेड का जो स्नैक है वो डालेंगे और इसे तलेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही आप इसे तलें तो ज़्यादा अच्छा है। पलट देंगे हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने पर और उसके बाद इसे एक दो मिनट के लिए सिकने देंगे। जब ये अच्छे से सिक जाए, यानी कि गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाए, तो इसे प्लेट में निकाल लेंगे। बाकी तैयार ब्रेड के स्नैक को भी हम अच्छे से तल लेंगे, डीप फ्राई कर लेंगे। तो रेडी है हमारे इजी और झटपट बनने वाली Bread Snack Recipe. टेस्टी है और डिलीशियस इतनी कि आप एक बार बनाएंगे, बार-बार बनाने का मन करेगा। ये मैं झूठ नहीं बोल रही, आप आजमा के देख लीजिए। कमेंट बॉक्स में नीचे लिख के ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत ही अहमियत रखते हैं, तो थोड़ा सा टाइम आप निकाल के कमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे पता लगता रहे कि आपको मेरी recipes पसंद आती हैं। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया टेस्टी डिलीशियस recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.